मोबाइल के कैमरा को कैसे हम लोग डेस्कटॉप में ओपन करेंगे, मतलब कैसे web camera जैसा यूज करेंगे। desktop computer में web camera नहीं दिया रहता है तो कैसे हम लोग यूज करेंगे मोबाइल के कैमरा को। तो इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन जिसका नाम है ड्रॉइड कैम, देख सकते हैं इसका नाम है ड्रॉइड कैम, इसको हम लोग अपने Computer में इंस्टॉल करेंगे। तो देखिए हम ये ड्रॉइड कैम इंस्टॉल करने जा रहे हैं, हम डाउनलोड करके रखे हैं। ये देखिए इंस्टॉल कर रहे हैं। इस तरह से आप नेक्स्ट नेक्स्ट करेंगे तो इंस्टॉल हो जाएगा। अगर डाउनलोड नहीं किए हैं तो आप गूगल क्रोम में जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। पहले हम डाउनलोड करके रखे थे इसलिए हम इसको इंस्टॉल कर रहे हैं। और यही सेम चीज़ आपको देखिए इंस्टॉल हो गया है। ये देखिए आपका उसका लोगो भी आ गया है, यहाँ पे स्क्रीन पर इसका आइकन आ चुका है, ये देख सकते हैं हरे रंग का, और लिखा रहता है droid cam, D R O I D और सी एम। और इसी एप्लीकेशन, एप्लीकेशन को आपको अपने मोबाइल में भी इंस्टॉल करना पड़ेगा। अपने प्ले स्टोर में जा कर के आप मोबाइल में अपना इसी एप्लीकेशन को, इसी ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे, इसका ऐप ड्रॉइड कैम का। चलिए इस एप्लीकेशन को मोबाइल में भी खोल लेते हैं। ये देखिए हम खोल लिए हैं और ये देखिए लिखा हुआ है डिवाइस आईपी और नीचे भी डिवाइस आईपी लिखा हुआ है। तो ऊपर वाला जो है इस मोबाइल का आईपी एड्रेस है और नीचे वाला मेरा desktop computer का आईपी एड्रेस है। तो मोबाइल का जो आईपी एड्रेस है हम desktop computer में एंड्रॉयड कैम खोल करके मोबाइल वाला डेस्कटॉप वाले में डालेंगे और उसके बाद स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, स्टार्ट हो जाएगा। ये हम दूसरी बार ओपन किए हैं इसलिए दोनों आईपी एड्रेस इसमें दिखा रहा है। अगर फर्स्ट टाइम ओपन करते तो केवल इस मोबाइल का आईपी एड्रेस दिखाता। तो केवल पहले मोबाइल में ओपन कर लेना है, उसके बाद मोबाइल का आईपी एड्रेस डेस्कटॉप में खोलना है ड्रॉइड कैम और उसमें डाल देना है। उसके बाद स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। चलिए हम दिखाते हैं आपको। तो अब हम desktop computer में एंड्रॉयड कैम खोल लेते हैं। ये देखिए खोल रहे हैं, ये देखिए खोल लिए और इसमें देखिए डिवाइस आईपी लिखा हुआ है। तो इसमें आपको डालना है मोबाइल वाला डिवाइस आईपी, यानी मोबाइल का आईपी एड्रेस इसमें डालना है। उसके बाद स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। और वीडियो पर टिक लगा हुआ है, अगर ऑडियो चाहिए तो आप ऑडियो पर भी टिक लगा सकते हैं। और उसके बाद आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए अब हम लोग आईपी एड्रेस लिखते हैं। ये देखिए हम लिख रहे हैं मोबाइल वाला आईपी एड्रेस इसमें, यानी कि डेस्कटॉप में जो खोले हैं ड्रॉइड कैम उसमें। ये देखिए हम लिख दिए। अब हम नेट चालू कर लेते हैं। नेट दोनों में चालू होना चाहिए, मोबाइल में भी और डेस्कटॉप में भी।
ये देखिए हमारा नेट कनेक्ट हो गया। अब हम स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। ये देखिए चालू हो गया। ये मोबाइल का कैमरा है, वो देखिए डेस्कटॉप में खुल गया। इस कैमरा का आप यूज कोई फॉर्म भरने में भी कर सकते हैं। जहाँ पर ओपन करने के लिए दिया रहता है उसको ओपन करेंगे तो आपका ये ओपन हो जाएगा। इसको आप मिनिमाइज कर देंगे फॉर्म भरते समय, और फॉर्म में जो जहाँ पर ओपन कैमरा का ऑप्शन दिया रहता है उस पर क्लिक करेंगे तो आपका ये ओपन हो जाएगा और इसको मिनिमाइज करके रखेंगे। कोई कोई फॉर्म में ये काम नहीं भी कर सकता है, लेकिन अधिकांशतः eighty two eighty percent form भरने में ये काम करता है। हम भर के खुद देखे हैं। तो इस तरह से आप मोबाइल के कैमरा को Computer में, अगर आपका Computer में web camera नहीं लगा हुआ है तो यूज कर सकते हैं। लैपटॉप में दिया रहता है web camera, लेकिन desktop computer में नहीं दिया रहता है। तो इस तरह से मोबाइल के कैमरा को बहुत ही आसानी से यूज कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो देखने के लिए thank you.